Hello Friends, स्वागात आप सभी का फिट से एक नई वीडियो में तो Friends आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Facebook एकाउंट डिलेट कैसे करें How to delete Facebook एकाउंट दोस्तो अगर आप अपना Facebook एकाउंट को हमेशा के लिए डिलेट करना चाहते हैं यानि कि पर्मनेंटे के लिए डिलेट करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को सुरू से लेकर आकरी तक देखते रहें क्योंकि फ्रेंड्स मैं आप लोग को इसी का प्रोसेस बताने वाला हूं कि फैस्बुक एकाउंट डिलेट कैसे करे हमेशा के लिए तो चले फ्रेंड्स आपका बिना समय लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स फैस्बुक एकाउंट को हमेशा के लिए डिलेट करने के लिए सबसे पहले आपको फैस्बुक को ओपेन कर लिया हूं और आप भी अपने फैस्बुक को ओपेन कर लिजी और फैस्बुक ओपेन करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा तो यहां पर आपको right hand side में three line का option मिलेगा तो इस three line पर आपको click करना है और three line पर click करने के बाद आपके सामने फिट से एक नया इंटरफेस देखने को मिलेगा तो यहां पर आपको थोड़ा सा scroll down करके नीचे आ जाना है ओके फ्रेंट्स और नीचे आने पर यहाँ पर आपको setting and privacy का option मिलेगा जो की logout से उपर है तो आपको इस पर click करना है और setting and privacy पर click करने के बाद फिर से आपके सामने एक नया interface देखनों को मिलेगा तो यहाँ पर आपको चौंते नमर में मिलेगा setting का option तो यहाँ पर आपको confuse नहीं होना guys तो यहाँ पर आपको personal and account information का option मिलेगा जो की first number में है तो इस पर आपको click करना है और इस पर click करने के बाद फिर से कुछ देर के लिए loading लेगा और loading लेने के बाद आपके सामने फिर से एक नया interface देखनों को मिलेगा तो यहाँ पर बहुत सार option मिलेंगे account ownership and control ओके friends तो आपको fourth number में जो मिलेगा सबसे नीचे है account ownership and control तो आपको इस पर click करना है और इस पर click करने के बाद एक दो second के लिए loading लेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं और loading लेने के बाद आपके सामने इस type का interface देखनों को मिलेगा तो यहाँ पर आपको दो option मिलेगा guys तो आपको यहाँ पर क्या करना है second number मिलेगा deactivation and deletion तो इस पर आपको click करना है जो कि second number में है इस पर click करने के बाद फिर से आपको कुछ देख सर्चिंग लेगा और searching लेने के बाद फिर से आपके सामने एक नया interface देखनों को मिलेगा तो यहाँ पर फिर से आपक delete account उसके नीचे में आपको मिलेगा deleting your account is permanent ओके गाइज तो इस पर आपको tick कर देना यानि कि इस पर click करना है और इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको continue to account dilation पर click करना है जो कि blue color में है तो मैं इस पर click कर लेता हूँ और इस पे क्लिक करने के बाद फिर से एक दूर सकेंड के लिए लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर आप से कोई एक रीजन मांगा जाएगा जिस रीजन के करन आप अपना Facebook एकांट को डिलेट करना चाहते हैं उस रीजन को यहाँ से सलेक्ट कर लिजिए तो यहाँ पर मैं एक रीजन को सलेक्ट कर लेता हूँ माई एकांट वाज हैग्ड आप यहाँ पर कोई रीजन को सलेक्ट कर सकते हैं एक रीजन को तो मैं इस पे क्लिक कर लेता हूँ my account was hacked और region select करने के बाद आपके सामने फिर से एक नया interface देखनों को मिलेगा तो यहाँ पर आपको फिर से continue to account deletion पे क्लिक करना है जो की blue color में है और इस पे क्लिक करने के बाद फिर से 1-2 second के लिए loading लेगा और loading लेने के बाद आपके सामने फिर से एक नया interface देखनों को मिलेगा तो friends यहाँ पर आपको फिर से scroll down करते हुए सबसे नीचे चले जाना है और नीचे आने पर यहाँ पर आपको फिर से blue color मिलेगा delete account तो फिर से आपको इस पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना facebook का password डाल देना है जो आपका facebook का password है वो यहाँ पर डाल देना है तो मैं अपना facebook का password यहाँ पर इंटर कर देता हूँ और आप भी अपने facebook का password को इंटर कर दीजिए और password इंटर करने के बाद यहाँ पर continue पर क्लिक कर दीजिए जो की blue color में है तो मैं इस पे click करता हूँ और continue पे click करने के बाद कुछ दिर के लिए searching लेगा और searching लेने के बाद यहाँ पर मिलेगा delete account तो इस पे click करना है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आप अपने account को जब delete कर लेंगे तो अप 30 दिन तक आप अपने account को login नहीं कीजेगा अगर आप 30 दिन के अंधर login कर लेते हैं तो आपका account जो है हमेशा के लिए delete नहीं होगा यह बात आप धियान में रखेगा क्योंकि आप 30 दिन के अंधर उस account को login नहीं कीजेगा 30 दिन के बाद आप login करेंगे आपका facebook account जो हमेशा के लिए delete हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं कि मेरा facebook account जो हमेशा के लिए delete हो चुका है permanently के लिए तो गाइज इसी तरीके से आप अपने facebook account को हमेशा के लिए delete कर सकते हैं तो I hope आप लोग को यह जानकारी पसंद आई होगी अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारी YouTube चैनल आरे ट्रिक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और notification बेल आइकन को जरूर दबाईए तो चलिए गाईज एक नई वीडियो मिलते हैं फिर एक नए ट्रिक के साथ जब तक के लिए बाई